studyiq IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों क्या आपको पता है इस साल 2024 में जो सूरज का नॉर्थ पोल है, मतलब धरती पर हम जैसे देखते हैं ना, ये ऊपर नॉर्थ पोल हुआ और ये जो साउथ पोल हुआ, उसी प्रकार से सूरज जो है सन का एक पोल होता है, मैग्नेटिक पोल जिसको हम कहते हैं नॉर्थ पोल और साउथ पोल। लेकिन इस साल ये बदलने वाला है, मतलब जो पहले नॉर्थ पोल हुआ करता था वो साउथ हो जाएगा और जो साउथ हुआ करता था वो एक तरह से नॉर्थ हो जाएगा। ये आप खबर देख सकते हैं, sun's magnetic poles to flip over. तो इस वीडियो के अंदर हम जानेंगे कि ये होता क्यों है, मतलब आखिरकार कारण क्या है और कितने साल में ये चेंज होता है और साथ ही साथ इसका असर क्या होगा, क्या धरती पर इसका कोई असर आएगा, काफी कुछ आपको जानने को मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा, आप में से जो भी लोग यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हैं, हमारा जो GS Foundation बैच है उसको तो ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें आपको कंप्लीट प्रिपरेशन कराई जाती है। लेकिन इसके साथ साथ मैं आपको यह भी बता दूं कि हमारा जो स्टॉक मार्केट का बैच है वो भी स्टार्ट हो रहा है। अगर आप उसको लेना चाहते हैं तो डेफिनेटली ज्वाइन कर पाएंगे। बस आपको यूज करना है कोड ANKITLIVE हमारे वेबसाइट ऐप पर जाकर आप, ताकि आपको मैक्सिमम discount मिल जाए। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले तो ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या है। देखिए, मिल्की वे गैलेक्सी के अंदर जो हमारा बिगेस्ट स्टार है that is Suraj, it is set to undergo an epic transformation. मतलब कि जो मैग्नेटिक पोल है, जैसा कि आप अगेन यहां पर देख सकते हो, एक तरफ, अ, नॉर्थ पोल होता है, दूसरी तरफ साउथ पोल होता है। तो यहां पर ये जो पोल हम देख रहे हैं ऊपर और नीचे की तरफ, ये बदलने वाले हैं। मतलब एक तरफ नॉर्थ जो था वो साउथ हो जाएगा और जो साउथ था वो नॉर्थ हो जाएगा। और ये जो फिनोमेना है, मैं आपको बता दूं, ये सूरज में हर 11 साल में होती है। तो ये कोई अचंभा वाली बात नहीं है कि कोई पहली बार हो रहा है और कुछ अनहोनी हो जाएगा, ऐसा नहीं है। ये हर 11 साल में होता रहता है और उसका कारण क्या है मैं आपको बताऊंगा। लेकिन लास्ट में आप देख सकते हो 2013 में हुआ था, पिछली बार जो चेंज हुआ था वो 13 में हुआ था, 2013 में। और इस साल 2024 में ये अप्रैल से अगस्त के बीच में ये पूरा प्रोसेस चलेगा और ये जो पोल है मैग्नेटिक पोल वो आपका बदल जाएगा। और जैसा मैं आपको कह रहा था कि जो फ्लिपिंग है सन के मैग्नेटिक पोल का, ये भले ही आपको डरावना लग सकता है, मतलब ऐसा लग सकता है कि कोई एपोकलिप्टिक होने वाला है, कुछ, अ, अनहोनी हो जाएगी, ऐसा कुछ नहीं है। ये एक नेचुरल साइकिल है जो कि सूरज का जो है हमेशा चेंज होता रहता है हर 11 साल में, जो मैंने आपको बताया। लेकिन क्वेश्चन तो सबसे पहले आपके मन में यही आएगा कि आखिरकार ये मैग्नेटिक पोल्स चेंज होते क्यों हैं। इसको समझने के लिए यहां पर एक और चीज आपको समझना है, that is solar cycle. Solar cycle क्या होता है? जैसे धरती पर सीजन्स के साइकिल होते हैं ना, समर विंटर, ये मतलब एक पूरा साइकिल चलता है। उसी तरह से सूरज का भी एक साइकिल होता है जो कि हर 11 साल में आपको चेंज होता हुआ देखने को मिलता है। मतलब पूरा जो साइकिल है सूरज का वो 11 साल चलता है। और इस साइकिल में बेसिकली क्या होता है कि जो सोलर एक्टिविटीज हैं वो काफी ज्यादा बढ़ जाती हैं। मतलब सूरज पर जो एक्टिविटीज़ हो रही हैं यहाँ पर, जो बहुत सारे आपको सन स्पॉट वगैरह देखने को मिलते हैं। अक्सर आप सुनते होंगे सन स्पॉट के बारे में। तो सन स्पॉट कुछ नहीं होता, बेसिकली जो सूरज है वहाँ पर कई जगह छोटे-छोटे स्पॉट्स, ब्लैक स्पॉट जैसे देखने को मिलते हैं। तो वो जो ब्लैक वाला जो स्पॉट होता है ना, वो थोड़ा सा कूलर एरिया होता है उसके सराउंडिंग से। जैसे कि कुछ जगह आपको काफ़ी ब्राइट एरिया देखने को मिल रहा होगा और कई जगह यहाँ पर ब्लैक स्पॉट देखने को मिल रहा होगा। तो जब ज़्यादा ब्लैक स्पॉट देखने को मिलते हैं जब सूरज पे, तो उस, उसको हम कहते हैं कि वहाँ पर एक्टिविटीज़ ज़्यादा बढ़ गई हैं। और वो जो पूरा साइकिल मैं आपको बताता हूँ, ये एक्चुअली इसको कहते हैं solar minimum and minima and solar maxima. मतलब depending on the number of sun spot. जैसे कि अगर मान लो सन स्पॉट बहुत ज़्यादा है, हाईएस्ट नंबर का है, तो उसको सोलर मैक्सिमा कहा जाता है। और अगर न-, जो सन स्पॉट है वो लोएस्ट नंबर में है, बहुत कम है, तो सोलर मिनिमा कहा जाता है। तो यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये पूरा साइकिल होता है 11 साल का। मतलब कि at one end of the cycle, अ, यहाँ पर आपको सोलर मिनिमा देखने को मिलेगा। मतलब यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखिए तो बहुत कम जो स्पॉट है वो देखने को मिलेंगे। लेकिन यहाँ पर दूसरे एंड पर आपको जो सोलर मैक्सिमा है, मतलब कि बहुत सारे जो सन स्पॉट हैं, छोटे-छोटे जो ब्लैक कलर के स्पॉट्स हैं, वो काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलते हैं। और ख़ास बात इसमें ये चीज़ है कि they start appearing at sun's higher latitude. मतलब स्टार्टिंग में अगर हम बात करें, जैसे कि यहाँ पर सोलर मिनिमा चल रहा है एकदम स्टार्टिंग में, फिर धीरे धीरे करते करते यहाँ पर जब सन स्पॉट स्टार्ट होगा तो ऊपर वाले साइड में होता है, पोल के साइड में थोड़ा सा ज़्यादा दिखता है। लेकिन धीरे धीरे जब सोलर मैक्सिमा की तरफ हम आगे आते हैं तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो इक्वेटर की तरफ ज़्यादा आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इस तरह से ये पूरा साइकिल चल रहा होता है। मतलब इन शॉर्ट आप ये समझिए कि सन जब एक्टिव होता है ना बहुत ज़्यादा, तो बहुत सारे सन स्पॉट्स देखने को मिलते हैं और वहां पर बहुत सारी एक्टिविटीज़ हो रही होती हैं इस तरह से कुछ, मतलब सन के जो फ्लेयर्स वगैरह होते हैं वो काफ़ी ऊंचे उठते हैं, ठीक है। तो सोलर स्टॉर्म वगैरह भी आता है, इसकी वजह से धरती को इम्पैक्ट करता है, तो वो सोलर मैक्सिमा होता है। तो ये पूरा साइकिल चल रहा होता है। I hope आपको समझ में आया होगा। लेकिन क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि आखिरकार ये सन फ्लिप जो है, why sun flip its magnetic poles, इसका जो मैग्नेटिक पोल्स है नॉर्थ पोल साउथ पोल, वो क्यों आपका फ्लिप होता है, चेंज होता है। देखो कई सारे स्टार्स या फिर प्लैनेट, जैसे धरती की अगर हम बात करें ना, हमारा भी जो नॉर्थ पोल है और जो साउथ पोल है वो भी एक ना एक दिन चेंज होगा, फ्लिप होगा। आज जो हम जिसको नॉर्थ पोल कहते हैं वो कई सालों के बाद, मैं आपको बताऊंगा एग्जैक्ट आंकड़ा, मतलब 10,000 साल इस तरह से कहा जाता है, तो ये भी आपका चेंज होता है एक तरह से, ठीक है। तो उसी प्रकार से जो सूरज है उसका भी साइकिल होता है, और वो साइकिल मैंने आपको क्या बताया, ये बेसिकली 11 साल का होता है, हर एक 11 साल में चेंज होता है। और क्यों होता है मैं आपको बताता हूँ। देखो सूरज जैसा कि हम सबको पता है, it's a huge ball of hot and ionised gases, बहुत सारे गैसेस वगैरह होते हैं और जो कि उसके कोर में फ्लो हो रहे होते हैं। मतलब कि जो कोर आप देख रहे हो यहाँ पर बहुत सारे जो गैसेज हैं फ्लो हो रहे हैं, जिसकी वजह से क्या होता है कि जो करंट है, इलेक्ट्रिक करंट जिसको कहा जाता है, वो जनरेट होता है सूरज में, ठीक है। यहाँ पर बहुत सारा इलेक्ट्रिक करंट जनरेट होता है और इलेक्ट्रिक करंट जनरेट होने की वजह से यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड आपको देखने को मिलता है। मतलब कि जो मैग्नेटिक फील्ड हम कहते हैं ना, मैग्नेटिक फील्ड इस तरह से कुछ, जैसे धरती पर भी आपने देखा होगा कुछ इस तरह का मैग्नेटिक फील्ड हम कहते हैं जो कि हमारे धरती को प्रोटेक्ट करता है। उसी प्रकार से सूरज में ये करंट होने की वजह से यहाँ पर मैग्नेटिक करंट आपको देखने को मिलता है इसके चारों तरफ इस तरह से। और ये जो ये जो प्रोसेस है पूरा, उसको साइंटिस्ट के द्वारा कहा जाता है डायनामो। तो ये आप ध्यान रखिएगा, इसको हम डायनामो कहते हैं जिस चीज को। तो यहाँ पर नासा ने एक्सप्लेन ये किया है कि ये जो डायनामो होता है ये रीऑर्गेनाइज करता है अपने आप को at the peak of each cycle. जो 11 साल का साइकिल होता है सूरज का, उस उस समय जो डायनामो है वो अपने आप को रीऑर्गेनाइज करता है। मतलब कि जो सन का पोलर मैग्नेटिक फील्ड है वो आपका काफी वीक हो जाता है, एक ऐसा समय आता है जीरो हो जाता है, और जीरो होने के बाद वो Flip कर देता है अपने आप को। मतलब कि जो मैग्नेटिक फील्ड है वो काफी वीक हो गया एक समय आया 11 साल के बाद, और फिर उसके बाद वो अपने आप को चेंज कर लिया। मतलब कि जो पहले नॉर्थ पोल वाला साइड था वो Flip हो जाता है, वो इधर की तरफ आ जाता है, और ये वाला जो साइड है वो ऊपर की तरफ चला जाता है। And this is a regular part of solar cycle. और sun magnetic pole जैसे जो मैं आपको बता रहा था ये हर 11 साल में होगा, और जो अर्थ का मैग्नेटिक नॉर्थ पोल है और जो वो चेंज होता रहता है वो हर दस साल, दस हजार साल में होता है। तो ये भी ध्यान रखिएगा। और कुछ समय पहले अगर आपको याद हो कुछ खबर भी आई थी कि नॉर्थ जो पोल है वो थोड़ा सा, जो पोल है वो एक तरह से थोड़ा सा साइड हो रहा है, मतलब घसक रहा है अपनी जगह से इस तरह। उसका भी कारण वही था, वो जो अंदर जो कोर में जो साइकिल चल रही होती हैं, जो गैसेस वगैरह होते हैं, तो वो सारे कारण होते हैं। कुछ उसी प्रकार से आपको सूरज में, तो सूरज का जो साइकिल है वो बहुत छोटा है, ठीक है। आई होप आप समझ पा रहे होंगे। अब क्वेश्चन ये है कि इज दिस रिवर्सल डेंजरस, क्या ये हमारे लिए डेंजरस है? देखो यहाँ पर क्या है कि जो सन का मैग्नेटिक पोल है मैंने आपको बताया, इसकी वजह से क्या होता है जब ये रिवर्स होता है ना तो उस साल में आपको बहुत इंटेंस सोलर स्टॉर्म देखने को मिलते हैं। जैसे 2024 में इस साल अप्रैल से लेकर अगस्त के बीच में ये आपका रिवर्स का प्रोसेस चलेगा। तो जब ये रिवर्स का प्रोसेस चल रहा होगा मतलब कि सूरज में एक्टिविटीज बहुत हो रही होंगी, और इसकी वजह से आपको पता है सूरज से बहुत सारा सोलर स्टॉर्म जो है धरती की तरफ आता है। लेकिन आपको पता ही है धरती पर क्योंकि हमारा जो मैग्नेटिक फील्ड है ये आप देख रहे हो इस तरह से, ये मैग्नेटिक फील्ड एक तरह से उन सोलर स्टॉर्म से हमें बचाता है। अगर ये मैग्नेटिक फील्ड नहीं होता ना धरती, तो हम तो कब का खत्म हो गए होते, ठीक है। तो ये मैग्नेटिक फील्ड ही ऐसा है जो कि सोलर स्टॉर्म को दूर फेंक देता है इस तरह से। लेकिन अब समझिए कि जब सोलर स्टॉर्म बहुत स्ट्रांग होगा, बहुत मजबूत होगा, तो डेफिनेट सी बात है वो धरती को इंपैक्ट करेगा। तो जब इंपैक्ट करेगा तो कई सारी चीज़ों को होता है, जैसे कि जो हमने सैटेलाइट्स भेज रखे हैं तो सैटेलाइट को डिस्टर्ब कर सकता है। जो हमारा कम्युनिकेशन है, जीपीएस हो गया space में, जो इलेक्ट्रिक ग्रिड है इनफैक्ट, उन सबको एक तरह से डिसेबल कर सकता है उनके पार्ट्स को। तो ये धरती पर डेफिनेटली इंपैक्ट करता है जब बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग सोलर स्टॉर्म आता है। और साथ ही साथ इसके अलावा एक और फिनोमेना आपने सुना होगा, दैट इज जिसको हम कहते हैं northern lights. Northern lights basically अगर आप देखोगे नॉर्मल टाइम्स में वो आपका 60 डिग्री से 75 डिग्री लैटिट्यूड के बीच में आपको देखने को मिलता है। यहाँ पर ठीक है, 65 डिग्री 75 के बीच में नदर्न लाइट्स देखने को मिलता है। कुछ इस कलर का आपको देखने को मिलता है। जो आयोनाइज्ड गैसेस वगैरह होते हैं, जो सोलर स्टॉर्म आ रहा होता है वो रिएक्ट करता है हमारे आयोन से धरती के एटमॉस्फेयर में, और उसकी वजह से इस तरह का आपको कुछ जो लाइट्स है वो देखने को मिलता है। लेकिन क्या होता है कि 2013 में जब ये एक्टिविटी बढ़ गई थी सूरज की, बहुत ज़्यादा सोलर स्टॉर्म आ रहा था, तो ये नदर्न लाइट्स 50 डिग्री मतलब इसके और नीचे भी देखने को मिल रहा था। मतलब उन देशों में जहां पर पहले देखने को नहीं मिलता था वहां पर भी इस तरह के नदर्न नदर्न लाइट्स देखने को मिल रहे थे। और 2013 में तो बताया जाता है एकदम ब्लड जो रेड कलर का होता है ना वैसा देखने को मिल रहा था और बहुत ब्राइट हो गया था, मतलब ऐसा इतना रोशनी हो गया था आप उसमें न्यूज़पेपर भी पढ़ पाओगे, ये बताया जा रहा था। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा अब कि ये रिवर्सल है क्या। एंड कंक्लूजन में यही कह सकते हैं दोस्तों, देखिए ये बहुत ही फैसिनेटिंग फिनोमिना है एक तरह से, और हम सबको इसके बारे में पता होना चाहिए। और कहीं ना कहीं इसके बारे में हम जितना स्टडी करते हैं, पढ़ते हैं, उतना ज़्यादा हमें पता चलता है। तो ये एक तरह से हमारे लिए अपॉर्चुनिटी होती है। जब भी इस तरह की कुछ अद्भुत चीज़ होती है नेचर में, तो वो हमारे लिए एक चैलेंज होता है, अपॉर्चुनिटी होती है, ताकि हम उसको और पढ़ें और समझ सकें कि उसका इम्पैक्ट ओवरऑल क्या होगा। तो साइंटिस्ट वगैरह इसी में लगे रहते हैं इसको समझने में, पढ़ने में। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो which of the following part of the sun is visible to humans? ये आपको बताना है इन चार ऑप्शन में से। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, कोई भी बैच चाहते हैं, you can just use this code ANKITLIVE to get maximum discount. And I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
studyiq IAS अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।